जिनका भी डाटा अभी तक सत्यापित नहीं हुआ है स्टेटस में या उनका स्टेटस अभी तक पेंडिंग है या वेरीफाइड है तो उन सभी स्टेटस वालों के लिए खुशखबरी आ रही है और समाज कल्याण विभाग की तरफ से ऑफिशियल नोटिस आई है और 15 मार्च तक लास्ट मौका दिया गया है। तो इस केस में जिसका स्टेटस रिजेक्ट हुआ है उसके लिए भी एक उम्मीद भरी खुशखबरी है। उसके साथ जिनका भी वेरीफाइड नहीं हुआ है उनके लिए भी खुशखबरी है। तो सारी चीज़ें आपको विस्तार से समझाने वाला हूँ। उससे पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोग देख सकते हो 28 फरवरी की डेट डाली गई है इस पर। ये नोटिस ए के टी यू की तरफ से जारी की गई थी। हालांकि ए के टी यू ने जारी किया है तो ऐसा तो है नहीं कि ए के टी यू के लिए होगा, ये सभी यूनिवर्सिटी के लिए है। यूपी scholarship के पर्पज़ से ये नोटिस है। इसी नोटिस में सब कुछ छुपा है, ध्यान से समझो आप लोग। बहुत सारे लोग ये नोटिस आपको बता दिए होंगे, आप समझ भी गए होंगे, लेकिन बहुत सारे लोग नहीं समझे होंगे। देखिए, आप जो बोल रहे थे बार बार कि सर हमारा डाटा सत्यापित नहीं हो रहा, नहीं हो रहा, आप कई दिन से बोल रहे थे, आज तीन मार्च हो गई, चार मार्च हो गई, पाँच मार्च हो गई, क्यों नहीं हुआ? रीज़न यही था। पढ़ो इसको क्या लिखा गया है। कृपया अवगत कराना है कि वित्तीय वर्ष शैक्षिक सत्र दो हज़ार बाईस तेईस में दसमोत्तर छात्रवृत्ति योजना अंतर्गत दसमोत्तर कक्षाओं से संबंधित पाठ्यक्रम का मास्टर डाटा मतलब वास्तविक छात्र संख्या फॉरवर्ड करने की अंतिम तिथि 30 जनवरी रखी गई थी। यह भी अवगत कराना कि विश्वविद्यालय से संबद्ध कतिपय संस्थाओं द्वारा मास्टर डाटा फॉरवर्ड करने किए जाने का अनुरोध किया जा रहा है और समाज कल्याण विभाग का पोर्टल बंद होने के कारण विश्वविद्यालय द्वारा संस्था का मास्टर डाटा फॉरवर्ड नहीं हो पा रहा है। अतः इसको ध्यान में रखते हुए 15 मार्च तक विस्तारित करने का कष्ट करें। अब इसमें क्या बोला गया है कि पहले जो आपका सत्यापित और नॉन सत्यापित वाला आप लोग बोल रहे हो कि डाटा सत्यापित किया गया नहीं किया गया है, उसकी डेट समाज कल्याण विभाग रखा था 30 जनवरी। तो 30 जनवरी तक बहुत सारे कॉलेजों ने भेजा, बहुत सारी यूनिवर्सिटी ने समाज कल्याण विभाग को डाटा भेजा, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, बहुत सारे ऐसे यूनिवर्सिटी थी और बहुत सारे कॉलेज भी थे जिन्होंने डाटा यूनिवर्सिटी को नहीं फॉरवर्ड किया और यूनिवर्सिटी ने डाटा समाज कल्याण विभाग को नहीं फॉरवर्ड किया। तो अब यहाँ पर लिखा गया है समाज कल्याण विभाग का पोर्टल बंद होने के कारण विश्वविद्यालय द्वारा संस्थाओं का मास्टर डाटा फॉरवर्ड नहीं हो पा रहा है। तो जब पोर्टल समाज कल्याण विभाग का बंद हो गया तो यूनिवर्सिटी चाह के भी आपका डाटा समाज कल्याण विभाग को फॉरवर्ड नहीं कर पा रही है। मतलब ए के टू में मान लो आप लोग पढ़ रहे हो तो आपका डाटा तो यूनिवर्सिटी के पास है, जो हम लोग बोल रहे थे कि यूनिवर्सिटी वेरीफाइड नहीं करी, यूनिवर्सिटी की जाहिर सी बात है गलती है, यूनिवर्सिटी ने देरी की, तो आपका डाटा है, लेकिन समाज कल्याण विभाग का पोर्टल बंद है, तो यूनिवर्सिटी जो भी हो, जैसे रज्जू भैया हो गई, ए के टू हो गई, कोई भी यूनिवर्सिटी हो गई, वो लोग नहीं फॉरवर्ड कर पा रहे। अब जब डाटा आपका फॉरवर्ड नहीं कर पा रहे हैं तो डाटा सत्यापित नहीं हो रहा है, तो इस केस में आपका फार आपका फॉर्म या बोल सकते हो या स्टेटस वो रिजेक्ट कर दिया जा रहा है। अभी कल की डेट में मैंने वीडियो में बताया था कि Your institute not affiliated by agency, ऐसे कुछ करके रिजेक्ट कर रहा है। तो रीज़न यही था। तो यहाँ पर पंद्रह तारीख तक बढ़ाने की डेट बोली गई है, पंद्रह मार्च तक। तो ये गुड न्यूज़ सभी के लिए है। अगर आपका भी डाटा अभी तक सत्यापित नहीं है तो पंद्रह मार्च तक यहाँ पर समय मांगा गया है फॉरवर्ड करने के लिए। जैसे ही यूनिवर्सिटी आपका डाटा समाज कल्याण विभाग को फॉरवर्ड करेगी, और कब फॉरवर्ड करेगी, जैसे ही समाज कल्याण विभाग अपना पोर्टल ओपन करता है, दोबारा अभी बंद किया है, जैसे ही समाज कल्याण विभाग पोर्टल ओपन करता है, यूनिवर्सिटी आपका डाटा फॉरवर्ड करेगी, तुरंत आपका डाटा सत्यापित हो जाएगा। और इस केस में एक गुड न्यूज़ ये भी है रिजेक्ट वालों के लिए कि भाई जिनका कोई गलती नहीं थी उनका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया गया क्योंकि उनका स्टेटस डाटा सत्यापित नहीं था और ये यूनिवर्सिटी की गलती थी। तो जब पोर्टल ओपन होगा और यूनिवर्सिटी दोबारा से डाटा भेजेगी तो हो सकता है जिनका स्टेटस रिजेक्ट हुआ उनका फिर से वेरीफाइड हो जाए। एक उम्मीद की किरण उनके लिए है। तो ये नोटिस थी, मैंने आपको बता दिया, समझ गए। बाकी इसको मैं अपने टेलीग्राम पर डाल दूंगा, पढ़ लीजिएगा आप लोग।
scholarship का स्टेटस चेक करने के लिए, चाहे पीएफएस का पैसा चेक करने के लिए क्रोम ब्राउजर पर कुछ इस प्रकार से boards exam dot com search कर लेना। पहले वाली वेबसाइट आएगी, यहाँ पर यूपी scholarship status 2022-23 पर क्लिक करना है। ऐड आएगा, ऐड को क्लोज कर देना है। स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की तरफ आना है, जो भी आर्टिकल है पढ़ लीजिएगा। Pre matric, post matric, post matric, other than inter, fresh renewal सभी के लिए यहाँ पर दिया गया है। तो क्लिक here पर क्लिक करके एक बार अपना अपना स्टेटस चेकआउट करते रहिए आप लोग। यहाँ पर सारी डिटेल फिल आउट करके आप लोग अपना अपना स्टेटस एक बार चेकआउट करते रहिए, क्योंकि भाई कब किसका वेरीफाइड हो जाए, कब किसका रिजेक्ट हो जाए, कोई गारंटी नहीं। पीएफएस के थ्रू पैसा चेक करना है तो यहाँ पर पीएफएस का ऑप्शन दिया गया, इस पर क्लिक करके आप लोग अपना बैंक का नेम डाल के, अकाउंट नंबर डाल के, कैप्चा डाल के, ओटीपी अपने मोबाइल नंबर पर सेंड करके उसको फिर दोबारा फिलअप करके अपना पैसा चेकआउट कर सकते हैं।
अगर स्टेटस वेरिफिकेशन की बात करें तो लगातार स्टेटस वेरीफाइड किया जा रहा है। यहाँ पर देख सकते हो आज है पाँच मार्च, कल चार मार्च को ये स्टेटस वेरीफाइड हुआ है। उसके साथ यहाँ पर भी एक स्टूडेंट ने शेयर किया, पहले ऐसा था डुप्लीकेट इनकम सर्टिफिकेट वाली प्रॉब्लम, अब वेरीफाइड हो गया। यहाँ पर चार मार्च की डेट डली है। उसके साथ यहाँ पर भी देख सकते हो चार तारीख को डाटा वेरीफाइड हुआ है। तो कहीं ना कहीं आपका स्टेटस भी लगातार वेरीफाइड हो रहा है। आप लोग थोड़ा पेशेंस बनाए रखो। और स्टेटस वेरीफाई करने की लास्ट डेट आपको पता होगा दस मार्च रखी गई है। बाकी आगे अगर बढ़ाई जाती है तो आपको बताया जाएगा। और scholarship का पैसे को लेकर देखो, जिसका पैसा भेजा जाना था भेज दिया गया। अभी आजकल की डेट में किसी का पैसा आया नहीं है। जैसे ही आता तो मैं इन्फॉर्म कर दूंगा, उसकी टेंशन आप लोग मत लो। मैं भी लगातार कांटेक्ट में बना हुआ हूं कि कोई भी अपडेट मिले आपको वीडियो के माध्यम से बताऊं, समझ गए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आगे जैसी भी अपडेट होती है आपको बता दिया जाएगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिए। Thank you, bye bye, take care.